Hi guys, welcome you all once again. So आज के इस वीडियो में हम लोग इंटरप्ट को यूज़ करेंगे Timer 0 के साथ। सो, अगर आप लोगों को नहीं पता Timer 0 की वर्किंग क्या है और इसमें यूज़ होने वाले रजिस्टर्स के बारे में आपको नहीं पता तो आप इससे प्रीवियस वीडियोस को ज़रूर से देख लीजिएगा। सो, फिलहाल हम लोग अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं इंटरप्ट बेसिकली Timer 0 के साथ वर्क कैसे करेगा। देखिए, अगर आप लोग इंटरप्ट को यूज़ करना चाहते हैं Timer 0 के साथ तो उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना पड़ेगा और साथ ही आप लोगों को लोकल इंटरप्ट को भी इनेबल करना पड़ेगा। तो ग्लोबल इंटरप्ट के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर SREG register है और लोकल इंटरप्ट के लिए हम लोगों के पास TIMSK register है। तो आप लोगों ने इन दोनों रजिस्टर्स को सेट करना होगा। अब इस कंडीशन में जब आप लोगों का ग्लोबल और लोकल इंटरप्ट दोनों इनेबल हैं, इस केस में अगर Timer 0 ओवरफ्लो होता है तो हम लोगों का एक इंटरप्ट जनरेट होगा और ये जो इंटरप्ट है वो बेसिकली जो भी करस्पॉन्डिंग इंटरप्ट फ्लैग बिट है उसको सेट कर देता है। तो हम लोगों के Timer 0 के केस में TOV0 नाम से एक बिट है जो कि TIFR register में है। तो जब भी आप लोगों का Timer ओवरफ्लो होगा और अगर आप लोगों का लोकल और ग्लोबल इंटरप्ट दोनों इनेबल हैं तो ये जो बिट है ये बेसिकली सेट हो जाएगी। अब जब हम लोगों का इंटरप्ट फ्लैग सेट हो चुका है तो उस कंडीशन में जो Microcontroller है वो अपने मेन प्रोग्राम को वहीं पर स्टॉप कर देगा। जो भी ऑनगोइंग आपकी इंस्ट्रक्शन चल रही होगी बेसिकली उसको वो वहां पर स्टॉप करेगा और उसके बाद जो भी आप लोगों का Timer 0 के करस्पॉन्डिंग ISR है वो उसको एग्जीक्यूट करेगा। तो ISR में जो भी चीज़ आप लोगों ने लिखी होगी वो एग्जीक्यूट होगी और जैसे ही उसका एग्जीक्यूशन पूरा होगा then again हम लोगों का जो Microcontroller है वो अपने नॉर्मल ऑपरेशन को रिज्यूम कर देगा। इस चीज़ को आप लोग इस डायग्राम से समझ सकते हैं। यहाँ पर हम लोगों का जो मेन फंक्शन है उसमें Timer की वैल्यू 0 से 255 तक काउंट होगी और जैसे ही ये वैल्यू 255 रीच होगी वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर जो Timer है वो ओवरफ्लो होगा और 0 में चला जाएगा और इस कंडीशन में हम लोगों का TOV0 जो बिट होती है वो सेट हो जाएगी और जैसे ही ये बिट सेट हुई इसका मतलब है कि हम लोगों का इंटरप्ट जो है वो ट्रिगर हो चुका है और इस केस में हम लोगों का जो मेन फंक्शन है वो वहीं पर स्टॉप हो जाएगा और इसके करस्पॉन्डिंग जो हम लोगों का ISR है वो एग्जीक्यूट होगा। तो मतलब जो भी आप लोगों ने ISR के अंदर लिखा होगा वो चीज़ यहाँ पर एग्जीक्यूट होगी और वो एग्जीक्यूट होने के बाद अगेन हम लोगों का जो मेन फंक्शन है वो रिज्यूम हो जाएगा। सो अगेन यहाँ पर फिर से वही होगा, आप लोगों का काउंट स्टार्ट होगा 0 से 255 तक और जैसे ही ये अगेन ओवरफ्लो होगा तो आप लोगों का TOV0 bit set हो जाएगी, मतलब कि इंटरप्ट जो है वो आपका ट्रिगर हो जाएगा। अगेन आप लोगों का यहाँ पर ये ISR जो है वो एग्जीक्यूट होगा एंड सो ऑन।
सो नेक्स्ट हम लोग अपने टास्क को देख लेते हैं। हम लोगों को यहाँ पर एक स्क्वायर वेव को जनरेट करना है जिसकी फ्रीक्वेंसी 0.5 हर्ट्ज होगी, और ये चीज़ आप लोगों को बेसिकली Timer 0 की हेल्प से करना है। और कुछ चीज़ें यहाँ पर आप लोगों की प्री डिफाइंड है। हम लोगों का जो ऑसिलेटर है वो 1 मेगा हर्ट्ज का है और Atmega8 के साथ हम लोगों को प्री डिफाइंड कुछ प्री स्केलर्स मिलते हैं जो कि आप लोगों का 864, 256 एंड 1024 हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर अपनी कैलकुलेशंस को देख लेते हैं। देखिए आप लोगों का जो स्क्वायर वेव है उसकी फ्रीक्वेंसी 0.5 हर्ट्ज है, तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो टाइम है वो आएगा 2 सेकेंड्स। और जैसे कि हम लोगों की ये जो वेव है वो स्क्वायर टाइप है, तो इसका मतलब हम लोगों का जो ऑन टाइम है पल्स का और जो ऑफ टाइम है वो इक्वल रहेगा। तो उसके हिसाब से आप लोगों का जो ऑन टाइम और ऑफ टाइम है वो आएगा 1 सेकेंड। तो बेसिकली आप लोगों को यहाँ पर करना क्या है, आपको कुछ ऐसी वेव को जनरेट करना है और इस वेव में जो आप लोगों का ऑन टाइम है वो भी 1 सेकेंड रहेगा, मतलब कि इसकी जो विड्थ है वो 1 सेकेंड रहेगी और जो ऑफ टाइम है वो भी आप लोगों का 1 सेकेंड रहेगा। सो, इससे प्रीवियस वीडियो में हमने देखा जब बेसिक Timer के साथ हम लोग 1 मेगाहर्ट्ज और 1024 प्री स्केलर यूज करते हैं तो उस कंडीशन में आप लोग मैक्सिमम 261.375 मिली सेकेंड्स की विड्थ को ही जनरेट कर सकते हैं। बट फिलहाल हम लोगों को यहाँ पर 1 सेकेंड that is 1000 milli second की विड्थ जनरेट करनी है, तो ये चीज आप लोगों के बेसिक Timer से तो नहीं हो पाएगा। तो 1 सेकेंड की विड्थ को जनरेट करने के लिए हम लोगों को अपने नंबर ऑफ ओवरफ्लोज को काउंट करना होगा और इस हिसाब से अगर आप लोग कैलकुलेशन करेंगे तो 1000 डिवाइडेड बाय अगर आप लोग 261.375 करते हैं तो वैल्यू आप लोगों को मिलेगी 3.826। तो बेसिकली Timer जो है आप लोगों का जब 3.826 टाइम्स ओवरफ्लो हो जाएगा तो उस कंडीशन में आप लोगों को 1 सेकेंड का विड्थ मिलेगा। बट हम लोगों का जो ओवरफ्लो है वो हमेशा क्या है, एक इंटीजर वैल्यू होती है, तो आप लोगों को 3.826 के नियरेस्ट एक इंटीजर वैल्यू को लेना होगा। तो मैंने यहाँ पर 4 लिया। सो नंबर ऑफ ओवरफ्लो अगर आप लोगों के 4 होते हैं तो इस कंडीशन में जो आप लोगों की विड्थ जनरेट होगी वो 1045.5 मिली सेकेंड की होगी, बट हमको जनरेट करनी थी 1000 की। तो आप लोगों का यहाँ पर आपको एरर कितना मिला, प्लस 45.5 मिली सेकेंड का। तो ये काफी बड़ा एरर है। अब इस एरर को हम लोग कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, तो इसके लिए आप लोगों के पास ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए ये पूरी एक टेबल मैंने बनाई है। यहाँ पर जैसे जैसे आप लोग प्री स्केलर अपने चेंज करेंगे उसके अकॉर्डिंगली आप लोग यहाँ पर अपनी जो एरर है उसको मिनिमाइज कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं अगर आप लोग प्री स्केलर 256 लेते हैं तो इस कंडीशन में हम लोगों का जो Timer है वो 5.28 मिली सेकेंड्स में ओवरफ्लो होगा। और अगर आप लोगों को वन सेकेंड का डिले चाहिए तो उस केस में आप लोगों को नंबर ऑफ ओवरफ्लोज जो है वो 15.318 काउंट करने होंगे। बट इंटीजर में राउंड ऑफ अगर आप करेंगे तो आपको यहाँ पर जो ओवरफ्लो है वो 15 ही लेने होंगे। तो इसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों की जो एरर आएगी वो माइनस ट्वेंटी पॉइंट एट आएगी। सिमिलरली अगर आप लोग 8 प्री स्केलर लेते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो ओवरफ्लो होगा वो 2.04 मिली सेकेंड्स में होगा। और आप लोगों को अगर वन सेकेंड की यहाँ पर बिट जनरेट करनी है तो नंबर ऑफ ओवरफ्लोज यहाँ पर आप लोगों को 490 लेने होंगे। तो इसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को जो एरर मिलेगी वो 0.4 मिली सेकेंड की होगी। तो फिलहाल आप लोगों का सबसे बढ़िया ऑप्शन यहाँ पर यही है कि आप लोग प्री स्केलर 8 लें। बट फिलहाल हम लोग प्रोग्राम करेंगे उस समय 1024 को भी देखेंगे और 8 को भी देखेंगे और देखेंगे क्या बेसिकली डिफरेंस है हम लोगों के दोनों पल्सेज में। सो नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं अपनी प्रोग्रामिंग को। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल इंक्लूड करनी है। इसके बाद हम लोग यहाँ पर इंटरप्ट को भी यूज़ करने वाले हैं, इसीलिए आप लोगों को यहाँ पर A V R slash interrupt dot H नाम की हेडर फाइल भी इंक्लूड करनी पड़ेगी। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बेसिकली अपने नंबर ऑफ ओवरफ्लोज को काउंट करने वाले हैं, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर एक वेरिएबल लेना पड़ेगा। तो इंट टाइप का मैंने वेरिएबल लिया है और इसका नाम काउंट रखा है। ओके, सो इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर मेन फंक्शन है। मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर D D R B is equal to zero X zero one लिखा है। इससे बेसिकली जो पी बी जीरो लाइन है वो as a output line define हो जाएगी। और इनिशियली हम इस लाइन को ऑन करना चाहते हैं, मतलब कि जो पल्स है इसमें हाई होनी चाहिए, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर port B is equal to zero X zero one लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट हम लोगों को अपने Timer 0 के लिए प्री स्केलर और क्लॉक सोर्स को सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर T C C R zero register को सेट करना होगा। बेसिकली हम लोग यहाँ पर 1024 प्री स्केलर यूज करना चाहते हैं और इंटरनल ऑसिलेटर यूज करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप लोगों को सी एस जीरो टू और सी एस जीरो जीरो जो बिट्स होंगे उनको 1 करना है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर की है। इसके बाद हम लोग इनिशियली अपने Timer को वैल्यू 0 0 देते हैं, तो वो चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर इस लाइन में की है। नेक्स्ट आप लोगों को अपने ग्लोबल और लोकल इंटरप्ट को इनेबल करना है। तो यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए हम लोगों के पास इनबिल्ट फंक्शन है एस ई आई नाम से, तो आप लोगों ने उसको यहाँ पर कॉल किया। और नेक्स्ट हम लोगों का काम है लोकल इंटरप्ट को इनेबल करना, तो ये हम लोगों ने टी I am S के रजिस्टर की हेल्प से किया और इसमें जो आप लोगों की ये बिट होती है इसको आप लोगों ने बेसिकली सेट कर दिया।
इसके बाद हम लोगों के पास एक वाइल लूप है। ये बेसिकली एक इनफाइनाइट लूप है और इसमें हम लोगों का जो Timer है वो अपनी वैल्यूज़ को इंक्रीमेंट करता रहेगा। अब जैसे ही वैल्यू इसकी 255 रीच होगी, उस कंडीशन में हम लोगों का यहाँ पर एक इंटरप्ट ट्रिगर होगा और जैसे ही यहाँ पर इंटरप्ट ट्रिगर होगा, हम लोगों का जो मेन फंक्शन है वो यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा और जो हम लोगों के इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग आईएसआर था वो एग्जीक्यूट होगा। और आईएसआर में जो भी कोड हम लोगों ने लिखा है वो एग्जीक्यूट होने के बाद अगेन हम लोगों का ये जो वाइल लूप है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट हम लोग अपने इंटरप्ट के आईएसआर को देख लेते हैं। तो ये हम लोगों का Timer ज़ीरो ओवरफ्लो आईएसआर है। जब भी आप लोगों का Timer ज़ीरो ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में एक इंटरप्ट जनरेट होगा और उस इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का ये आईएसआर एग्जीक्यूट होगा। तो इस आईएसआर में बेसिकली हम लोग अपने काउंट वेरिएबल को इंक्रीमेंट कर रहे हैं और इसके बाद हम लोगों को वन सेकेंड की विड्थ जनरेट करनी है। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर फोर टाइम्स अपने ओवरफ्लो को काउंट करना होगा। तो जैसे ही आप लोगों का काउंट फोर हो जाएगा वैसे ही हम लोग अपने पोर्ट के स्टेटस को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, मतलब कि अगर वो हाई था तो उसको लो कर देंगे और उसके बाद आप लोग अगेन काउंट की वैल्यू को ज़ीरो कर देंगे। तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, देखिए हम लोगों का जो पी बी ज़ीरो है इनिशियली वो हाई है, तो ये जो चीज़ है आप लोगों की तब तक हाई रहेगी जब तक हम लोगों का फोर टाइम्स ओवरफ्लो नहीं हो जाता। और जैसे ही ये फोर टाइम ओवरफ्लो होगा तो अगेन आप लोग यहाँ पर पोर्ट बी के स्टेटस को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, मतलब कि आप लोगों की जो पल्स है वो लो हो जाएगी। और अगेन आप लोगों ने यहाँ पर काउंट को ज़ीरो कर दिया है, तो अगेन आप लोगों का यहाँ पर फोर टाइम्स ओवरफ्लो होने तक आप लोगों का ये जो पल्स है वो लो रहेगी और जैसे ही फोर टाइम वो ओवरफ्लो होगा तो अगेन आप लोगों का ये हाई हो जाएगा एंड सो ऑन। तो इस कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर जो पल्स की विड्थ मिलेगी वो मिलेगी 1045.5 मिली सेकेंड्स, बट आप लोगों को वन सेकेंड चाहिए थी, तो उसके लिए हम लोगों को अपने प्री स्केलर को थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। फिलहाल इस प्रोग्राम को हम वेरीफाई करके देख लेते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर से इसको बिल्ड करना है। तो बिल्ड हो चुका है हम लोगों का ये प्रोग्राम। तो नेक्स्ट हम लोग इसको सिमुलेट करके देख लेते हैं। यहाँ पर आप लोगों को डबल क्लिक करना है और जो भी आप लोगों की यहाँ पर हेक्स फाइल होगी आप उसको सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद ओके प्रेस कर देंगे। नेक्स्ट इसको हम लोग यहाँ से रन कर लेते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर कुछ पल्सेज मिलने लग गई हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ और इसको थोड़ा सा आप लोगों को एडजस्ट करना पड़ेगा।
ओके, सो इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये हम लोगों का रेफरेंस पॉइंट है ज़ीरो सेकेंड्स। इसके बाद आप लोगों को देखना होगा आप लोगों के जो पल्स है उसका स्टेटस कहाँ जाके चेंज हो रहा है। तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर हम लोगों का जो पल्स है वो 1.04 सेकेंड्स के बाद अपने स्टेटस को चेंज कर रही है। मतलब कि ये समथिंग अराउंड 1045 मिली सेकेंड्स के बाद ही अपने स्टेटस को चेंज कर रही है। तो ये चीज़ हम लोगों की यहाँ पर वेरीफाई हो गई। हम लोगों को वन सेकेंड का डिले चाहिए था, बट 1024 अगर आप प्री स्केलर लेंगे तो आप लोगों को एग्जैक्टली वन सेकेंड का डिले नहीं मिलने वाला है। तो उसके लिए आप लोगों को अपने प्री स्केलर्स को चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पर प्री स्केलर 8 सेट करके अपना देख लेते हैं। इसको मैं यहाँ पर मिनिमाइज करता हूँ और सिमुलेशन को आप लोग यहाँ पर से स्टॉप कर देंगे। तो प्रोग्राम में मैं फटाफट से चेंजेस कर लेता हूँ। आप लोगों को यहाँ पर अगर प्री स्केलर 8 सेट करना है तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर इसको सेलेक्ट करना है, बाकी लाइंस को हम कमेंट कर देंगे। और इसके बाद अगर आप लोग 8 प्री स्केलर लेते हैं तो हम लोगों का यहाँ पर जो नंबर ऑफ काउंट्स हैं वो होंगे 490। ओके, 490 आप लोगों को यहाँ पर काउंट्स करने पड़ेंगे। तो अगेन हम लोग इसको यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं। तो बिल्ड हो चुका है हम लोगों का यहाँ पर ये प्रोग्राम। अगेन हम लोग इसको सिमुलेट करके देख लेते हैं। तो आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर अपनी जो हेक्स फाइल है उसको आप लोग सेलेक्ट करेंगे। ओके, और अगेन हम लोग इसको प्ले करते हैं। इसको मैं जूम इन कर लेता हूँ, थोड़ा सा इसको एडजस्ट करते हैं हम। ओके, सो ये हम लोगों का रेफरेंस पॉइंट है। हम लोग यहाँ पर प्री स्केलर 8 यूज कर रहे हैं, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो आप लोगों की कैलकुलेशन है उसके हिसाब से पल्स की विड्थ 999.6 मिली सेकेंड्स होनी चाहिए, मतलब कि समथिंग अराउंड 1 सेकेंड ही होनी चाहिए। तो हम लोग देख लेते हैं ये जो पल्स है कहाँ पर जाके चेंज होती है। तो देख सकते हैं आप लोग एग्जैक्टली 1 सेकेंड में हम लोगों की जो पल्स है वो अपने स्टेटस को चेंज करेगी। ये बेसिकली 999.6 मिली सेकेंड्स बेसिकली है, बट इतना हम लोगों का सीआरओ जो है वो यहाँ पर शायद कैप्चर नहीं कर पा रहा है, इसीलिए ये आप लोगों को 1 सेकेंड ही दिखा रहा है। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर आप लोगों के कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड लोगों के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।